23 जुलाई 2024 नई सरकार ने, नई केंद्रीय सरकार ने फुल बजट पेश किया। इस बजट में कई सारे प्रावधान के साथ साथ capital gain के टैक्स के बारे में कुछ चर्चाएँ हुई, कुछ प्रावधान आए और इस प्रावधान के बाद ऐसा लगा, लोगों के ऐसे विचार थे कि capital gain टैक्स काफ़ी बढ़ गया है, अब आगे उन लोगों का क्या होगा जो खासकर इक्विटी ओरिएंटेड Mutual fund या इक्विटी शेयर्स में निवेश करते हैं। जनाब, ये बात सच है कि टैक्स का रेट बढ़ाया गया, जैसे शॉर्ट टर्म capital gain का टैक्स का रेट पहले 15 परसेंट था, अब उसको 20 परसेंट कर दिया गया है। और long term capital gain tax जो पहले 10 परसेंट था, अब उसको साढ़े बारह परसेंट कर दिया है। एट it is it appears कि rate of taxation capital gain tax में शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों में बढ़ गया है। हालाँकि ये टैक्स कम हुआ, फ़ायदा हुआ या घाटा हुआ, हर लोगों के अपने अपने विचार थे। मैंने भी अपने एक विचार एक वीडियो पर दिया हुआ है, ये अलग मुद्दा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये टैक्स बढ़ गया या कम हो गया, इसके बावजूद आपके पास कुछ ऐसी व्यवस्थाएँ हैं कि आप long term capital gain tax या तो जीरो कर सकें या काफ़ी कम कर सकें। इस बारे में मैंने इसके जस्ट पहले एक वीडियो बनाई है, उसमें हमने तीन प्रावधान का जिक्र किया हुआ था। चौथे प्रावधान का जिक्र हमने उसमें इसलिए नहीं किया कि वो वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाती। तो आज हम चर्चा करेंगे उन चौथे प्रावधान का, जिस प्रावधान के हिसाब से आप 10 करोड़ तक के capital gain टैक्स या तो जीरो कर सकते हैं या उसको काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। astound taxfin के नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। यदि इस वीडियो से कुछ वैल्यू एडिशन होता है, इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट जरूर करें, जिससे मुझे ये पता चल सके जो चीज़ें मैं अपने व्यूअर्स को कम्युनिकेट करना चाह रहा हूँ वो मैं कम्युनिकेट करने में सक्षम हूँ, कर पा रहा हूँ या नहीं कर पा रहा हूँ। और यदि आपको लगे कि इसमें कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो वो भी बताएं। और यदि आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। मेरा नाम डीएम झा है। income tax act 1961 के सेक्शन 54 के अनुसार यदि आपको इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड Mutual fund में कोई लॉन्ग टर्म capital gain होता है तो उस capital gain पे आपका टैक्स या तो जीरो हो सकता है या काफ़ी हद तक कम हो सकता है, लेकिन इसके लिए कुछ प्रावधान हैं। तो सबसे पहला प्रावधान है कि कि इसके सेल कंसिडरेशन को या नेट कंसिडरेशन जो इस ट्रांजैक्शंस के हुए हैं उसको आपको रेजिडेंशियल हाउस में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो इसमें सबसे पहला सवाल होता है कि क्या पूरे के पूरे इस ट्रांजैक्शन के सेल कंसिडरेशन को हमको इन्वेस्ट करना पड़ेगा या कम भी कर सकते हैं या अधिक भी कर सकते हैं। इसके लिए इसके, इसको कैलकुलेट करने के लिए एक फार्मूला है और वो फार्मूला है कि exemptions is equal to amount invested into capital gain upon net consideration. Amount invested means यदि आपको जितना सेल कंसिडरेशन हुआ है उसमें से कितना अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया for the purchase of the residential house. Capital gain, जैसा आप जानते हैं कि sale consideration minus original purchase value वो capital gain माना जाएगा, और नेट कंसिडरेशन मीन्स जो सेल कंसिडरेशन हुआ उसमें से जो आवश्यक खर्चे हैं वो माइनस कर देंगे तो आपको नेट कंसिडरेशन मिलेगा। हालांकि इससे कुछ बातें बहुत क्लियर स्पष्ट नहीं हो पा रही हैं, तो इस, इसको हम एक उदाहरण से समझते हैं कि हमें एग्जेम्पशंस कैसे कैलकुलेट करना होगा। हमने माना कि 2014 में 5 लाख रुपए आपने इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund में इन्वेस्ट किया था, जिसको कि 2014 में या तो share था तो उसको सेल कर दिया या mutual fund था, इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund, तो इसको रिडम्पशंस किया, और नेट कंसिडरेशंस इस रिडम्पशंस या share सेल करने का है वो 40 लैक्स है, मतलब 5 लाख का ओरिजिनल परचेज और नेट कंसिडरेशन 40 लैक्स। सिंपल कैलकुलेशन में capital gain 40 minus 5, 35 lakhs means इस ट्रांजैक्शन से मुझे लॉन्ग टर्म capital gain 35 लाख का हुआ। अब इस 35 लाख में से हमारी इच्छा है कि कुछ पैसे मैं रेजिडेंशियल हाउस को परचेज करने में लगाऊं या पूरे पैसे लगाऊं। हम उदाहरण माना हमने कि इस 35 लाख में से तो हमें कितना एग्जेम्पशंस मिलेंगे इसकी बातें करेंगे। तो हमने माना कि इस 35 लाख में से 30 लाख रुपए हमने रेजिडेंशियल हाउस परचेज करने के लिए लगा दिया। तो जैसा मैंने फॉर्मूला बताया था कि इसमें जो एग्जेम्पशंस मिलेंगे, 35 लाख का आपको capital gain मिला है और आपने 30 लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए for the purchase of the residential house, तो एग्जेम्पशंस होगा 30 अपॉन 40 इंटू 35, 30 लाख तो वो जो आपने इन्वेस्ट किए उसको मल्टीप्लाई किया capital gain से जो कि 35 लाख था, और नेट कंसिडरेशन था 40 तो डिवाइड कर दिया 40 से, it comes to 26.25 lakhs. इसका मतलब इस ट्रांजैक्शंस को यदि हम नजीर माने तो हम कह सकते हैं इस ट्रांजैक्शंस में आपको छब्बीस लाख पच्चीस हज़ार पैंतीस लाख का आपको capital gain हुआ और छब्बीस लाख पच्चीस हज़ार पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। इसका मतलब बाकी जो आठ लाख पचहत्तर हज़ार के आसपास आपको बचते हैं capital gain, उस पर आपको टैक्स के प्रोविजंस के हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा। और यदि इसी को आप ये मानें कि आपने पूरे 40 के 40 लाख आपने इन्वेस्ट कर दिए तो 40 अपॉन 40 इंटू थर्टी फाइव मतलब पूरे 35 लाख का जो capital gain हुआ था वो पूरे पे एग्जेम्पशंस मिलेंगे और आपके टैक्स जीरो हो जाएंगे। और ये सीमाएं जो एग्जेम्पशंस की हैं इस, अ, सेक्शन 44 एफ में, ये 10 करोड़ तक है, यानी 10 करोड़ तक का capital gain यदि आपको इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund के ट्रांजैक्शंस में लॉन्ग टर्म capital gain होता है तो आप इस टैक्स को जीरो कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले चर्चा की थी कि ये 10 करोड़ तक एग्जेम्पशन पाने के लिए कुछ कंडीशंस हैं। जो सबसे पहला कंडीशंस हमने बताया था, ये बताया था कि ये गेन केवल लॉन्ग टर्म capital gain ही होना चाहिए। इसका मतलब जो इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund में आपने ट्रांजैक्शंस किया है, उसको सेल या रिडीम किया है, उसकी होल्डिंग पीरियड कम से कम एक साल होगी, तभी आपको ये सुविधा मिलेगी। शॉर्ट टर्म capital gain में ये सुविधाएं नहीं है। नंबर दो कि ये ट्रांजैक्शंस ये एप्लीकेबल है केवल इंडिविजुअल और H U F. H U F means Hindu undivided family, उसी पर ये एप्लीकेबल होगा। कोई पार्टनरशिप, कोई एंटिटी यदि ये ट्रांजैक्शंस करता है तो उनको ये सुविधाएं नहीं मिलेंगी। नंबर थ्री जो सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है कि ये जो नेट कंसिडरेशन इस ट्रांजैक्शंस में होगा, उस नेट कंसिडरेशंस को आपको नए रेजिडेंशियल हाउस में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। इसमें कुछ सब कंडीशंस और हैं या कुछ सवाल और होते हैं कि कब तक करना होगा हमें। फॉर एग्जाम्पल, यदि आज हमने ट्रांजैक्शंस किया और तीन दिन के बाद पैसे मेरे खाते में आ गए, तो हम कब तक नए हाउस के परचेस कर सकते हैं, कितने, इसमें क्या समय की अवधि है। इसमें इस सेक्शन के अनुसार ये प्रोविजंस है कि जिस दिन आपने ये ट्रांजैक्शंस किया उसके पूरे एक साल पहले तक यदि कोई आपने रेजिडेंशियल हाउस परचेस किया है या इस ट्रांजैक्शंस के अगले दो साल तक कोई रेजिडेंशियल हाउस परचेस करते हैं तो उस पर यह सुविधा मिलेगी। जनाब, ये तो बातें की हमने रेजिडेंशियल हाउस परचेस करने की। ये तीसरी कंडीशंस और सुविधाएं और हैं कि यदि इस पैसे को आप नए हाउस के कंस्ट्रक्शन में लगाते हैं तो उस पर भी एग्जेम्पशन मिलेंगी। कंडीशंस केवल ये है कि ये कंस्ट्रक्शंस जिस दिन ट्रांजैक्शंस किया आपने उसके तीन वर्षों के अंदर पूरी हो जानी चाहिए, तभी ये एग्जेम्पशंस मिलेंगे। ये बातें हुई कि आप रेजिडेंशियल हाउस परचेस करेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे, उसके क्या सब कंडीशंस हैं। एक और कंडीशंस हैं इस पे कि जिस दिन आपने ये ट्रांजैक्शंस किया, means long term capital gain जिस दिन हुआ आपको, उस दिन आपके नाम से एक से अधिक रेजिडेंशियल हाउस नहीं होना चाहिए। यदि एक से अधिक रेजिडेंशियल हाउस आपके नाम होते हैं और तीसरा आप परचेज करने जा रहे हैं, मीन्स दो हैं आपके पास और तीसरा इस नेट नेट कंसिडरेशन से परचेज करने जा रहे हैं, तो ये सुविधाएं आपको नहीं मिलेगी।
एक और सब कंडीशंस है कि आपने या तो हाउस को कंस्ट्रक्ट कर लिया या हाउस को आपने परचेज कर लिया नेट कंसिडरेशन जो इस ट्रांजैक्शन का हुआ था उसके आ, पैसे से, लेकिन एक कंडीशंस में इंपोज और किया गया है कि वो रेसिडेंशियल हाउस आप अगले तीन वर्षों तक सेल नहीं कर सकते। यदि आपने उसके तीन वर्षों के अंदर इसको सेल कर दिया तो जिस साल आपने इसको सेल किया और जितने एग्जेम्पशंस आपको लॉन्ग टर्म capital gain में इनिशियली मिला था वो इस फाइनेंशियल ईयर में इनकम में ऐड हो जाएगा। फ्रेंड्स, मैं समझता हूं यदि आपके पास अपना कोई घर नहीं या अपना घर है तो आपके नाम एक ही घर है और आपके को इक्विटी शेयर्स या इक्विटी ओरिएंटेड Mutual Funds में से एक लंबा चौड़ा लॉन्ग टर्म capital gain होने वाला है, तो आप सेक्शन फोर्टी फिफ्टी फोर एफ के में दिए गए प्रावधानों का लाभ उठा के दूसरा मकान परचेज कर सकते हैं इसके कंसिडरेशन से, और आप लॉन्ग टर्म capital gain में फुल एग्जेम्पशन पा सकते हैं यदि वो एग्जेम्पशन 10 करोड़ तक ही है तो। फ्रेंड्स, ये कंक्लूड करने के, ये वीडियो कंक्लूड करने के पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि न ही मैं कोई mutual fund एडवाइज़र हूं, न ही मैं कोई टैक्स कंसल्टेंट हूं। मैं फैक्ट्स के बेसिस पे एनालिसिस करता हूं और एनालिसिस के हिसाब से मैं उसको इंटरप्रिटेट कर अपने विचार आपके सामने रखता हूं। मेरे विचारों से सहमत होना कोई ज़रूरी नहीं है, आप मेरे विचारों से सहमत हो भी सकते हैं, सहमत नहीं हो सकते हैं, ये आपका फाइनेंशियल विजडम है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि यदि इस तरह का कोई डिसीजन लें तो जिस बातों की चर्चा हमने की है उन बातों को ध्यान में रखें, उसके बाद डिसीजन लें तो शायद आप बेहतर निर्णय ले पाएंगे। Thank you.